सूरज रात में निकल रहा है, चांद दिन के अंदर निकल रहा है, मतलब कि जमीन हिल गई, आसमान गायब हो गया, हो क्या रहा है समझ से बाहर है कि एक लड़का, नौजवान लड़का अभी अभी Cricket के अंदर आया, 163 की पेस से बॉलिंग कर रहा है। मतलब कि मैंने तो अपने कानों को हाथ लगा लिया कि मतलब कि क्या ये सच है, मतलब कि मैं अभी तक शौक हूँ। मतलब कि कल से पूरे सोशल मीडिया के अंदर उधम मचा हुआ है कि Umran Malik ने 163 की पेस से नेट प्रैक्टिस के करते हुए बॉलिंग कर दी, जबकि इंडिया का साउथ अफ्रीका के खिलाफ सीरीज शुरू होने वाली है। उससे जो मैचेस से पहले जो प्रैक्टिस सेशन होता है उसके अंदर Umran Malik ने 163 की पेस से बॉल कर दी और सारे रिकॉर्ड उसने तोड़ दिए हैं और वो आने वाले मैचेस में तोड़ देगा। मुझे इतने Instagram पे जिसको कह सकते हैं तस्वीरें लोगों ने शेयर की हैं कि आप देखें, आप कहते थे ये नहीं तोड़ सकता, इसने रिकॉर्ड तोड़ दिया। तो भाई ये बात अब मैं आपसे क्लियर करने जा रहा हूँ कि सबसे पहली बात आप मुझे कमेंट्स के अंदर बताएं 163 की पेस से Umran Malik ने बॉलिंग की है, क्या ये सच है? मतलब कि इस बात की कितनी श्योरिटी है, आप मुझे सबसे पहले कमेंट्स के अंदर बताएं, क्योंकि अगर तो ये बात सच्ची है तो भाई I am शौक, और मैं चाहूंगा कि आने वाले मैचेस के अंदर जो India vs South africa की सीरीज है उसके अंदर वो करके दिखाए। मतलब जब आप एक दफा कर सकते हो तो आप बार बार भी कर सकते हो, कम से कम 160 तो करके दिखाओ ना, पता चल जाएगा, मैं भी यकीन हो जाएगा। लेकिन अगर तो ये ट्रू नहीं है, किसी ने फेक न्यूज फैलाई है तो ये कोई ज्यादती की बात है। लेकिन फिर भी बात कर लेते हैं, 163 की पेस से क्या कोई बॉलर बॉल कर सकता है, वो भी अभी अभी नया बॉलर आया। तो मैं आपको सिंपल सी एग्जांपल देता हूं। हमने देखे 157, 158 मैक्सिमम पेस से आईपीएल के अंदर Umran Malik ने बॉलिंग की है, जो कि एक्सेप्टेबल है। बड़े सारे बॉलर्स ने इतनी पेस से बॉलिंग की हुई है, लोकी फर्ग्यूसन हो गए, मिचेल स्टार्क हो गए, इसी के अलावा बात करें शॉन टैट हो गए, ब्रेट ली हो गए हुए, शोएब अख्तर भी इसी पेस से किया करते थे बॉलिंग। लेकिन बात आ जाती है जब 161.3 की, ये वो रिकॉर्ड है जो 2003 में निक नाइट के खिलाफ इंग्लैंड के अगेंस्ट खेलते हुए शोएब अख्तर ने बॉल की थी और ये रिकॉर्ड बनाया था। उसके बाद से आज तक कोई रिकॉर्ड तोड़ नहीं पाया। क्यों नहीं तोड़ पाए, इसकी मैं बात वजह आपको बता देता हूं। हमने देखा ब्रेट ली बड़ा क्लोज गया, उसके बाद मिचेल स्टार्क जो कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर 2015 का ईयर था, अरूज पे चल रहा था, उसके जैसा कोई बॉलर ही नहीं था, स्विंग भी कर रहा था, पेस के साथ भी बॉलिंग कर रहा था। उस दौरान उसने 161 को टच कर लिया था, मतलब कि थोड़ा सी मार्जिन से ही वो रह गया था, लेकिन उसके बाद से उसकी भी पेस खत्म होकर रह गई। सबसे बड़ा जो फास्ट बॉलर का मसला ये होता है कि जब वो पेस से बॉलिंग करते हैं वो अनफिट हो जाते हैं। यही हुआ मिचेल स्टार्क के साथ, अब उसकी पेस वो नहीं रही। लेकिन सवाल आ जाता है क्या Umran Malik इतनी कम एज के अंदर 163 की पेस से बॉल कर सकता है? तो ये मेरे लिए शॉकिंग है, क्योंकि अभी उस लड़के ने 157, 158 से मैंने उसको पेस करते हुए देखा है, मे बी वो 159 पे भी जा सकता है, लेकिन 163 मतलब 4 पॉइंट्स की जंप, ये पॉसिबल नहीं। क्यों नहीं है पॉसिबल, मैं आपको बता देता हूँ भाई। सबसे पहली बात, जब आप 155 से अबव बॉलिंग पे पेस कर रहे हो तो एक एक पॉइंट जो होता है ना उसको बढ़ाने के लिए आपको तीन से चार महीने की प्रैक्टिस चाहिए होती है। आपको रोप्स टाइट वगैरह अपने पीछे बांध के भागना पड़ता है। आपको एक पॉइंट इंक्रीज करने के लिए आपको बहुत सारा वर्कआउट करना पड़ता है। अब 157 से 163 के दरमियान में सिक्स पॉइंट्स आ जाते हैं। उस सिक्स पॉइंट्स को उसने एक ही महीने के अंदर कैसे कवर कर लिया, ये बड़ा बड़ा क्वेश्चन है। और जो वो मशीन जिसने कैलकुलेट किया है, जिसको कह सकते हैं स्पीड, क्या वो मशीन सही थी? और दूसरी बात ये कि Umran malik ने जब बॉलिंग की है तो क्या नो बॉल का निशान लगा भी हुआ था कि नहीं, मतलब क्रीज थी भी कि नहीं, कि उसने ये ना हो कि थोड़ी आगे से बॉल कर दी जिसकी वजह से 163 की पेस आ गई हो। तो बड़े सारे क्वेश्चन है, लेकिन सवाल ये है कि ये कोई जिसको कह सकते हैं कोई ऑफिशियल न्यूज कोई आए, मतलब कि कोई सबूत आए कि 163 से उसने पेस से बॉल कर दिया है, कोई स्टेटमेंट आए ताकि पता तो चले, मतलब कि ऐसा पॉसिबल भी है कि नहीं। अगर कोई भी सबूत नहीं आ रहा तो फिर भाई सामने आपके पास पांच टी ट्वेंटी आप प्रूफ करके दिखा दो। तो मेरे लिए तो बड़ा कंफ्यूजिंग सा ये है, मुझे अभी तक यकीन नहीं हो रहा। अगर आपको यकीन है तो जरूर कमेंट्स के अंदर बताएं, क्योंकि ये वो जिसको आप कह सकते हैं अगर तो ये सुने कर दिया, असल में कर दिया तो भाई फिर तो शोएब अख्तर का रिकॉर्ड तो बड़े आराम से टूट जाएगा आने वाले इन दिनों में इंटरनेशनल Cricket के अंदर, लगभग टूट ही गया फिर अगर इसने कर दिया तो वो। तो let's see, मुझे आप जरूर कमेंट्स के अंदर बताएं कि क्या ये असल बात है या नहीं है। इंशाल्लाह दोबारा आपकी खिदमत हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।